नमस्कार, आप देख रहे हैं कच्चा चिट्ठा और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। कोई देशद्रोही ही होगा जो अपने देश के खिलाफ सरेआम ट्वीट करेगा और ये कहेगा कि उसे भारतीय होने पर शर्मिंदगी है। लेकिन पत्रकारों की लिबरल गैंग की एक कथित पत्रकार ऐसा खुलेआम कह रही है जिसे अपने देश में रहने में शर्म आती है, उसे भारतीय कहलाने में गर्व नहीं बल्कि शर्म महसूस होती है। कथित चाइनीज पत्रकार अभिसार शर्मा की जिगरी दोस्त और The Wire में काम करने वाली आरफा खानम शेरवानी की वो कथित पत्रकार हैं जिन्हें भारत में रहने पर खुशी नहीं दुख है। लेकिन propaganda चलाने वाली लिबरल गैंग की पत्रकार आरफा खानम शेरवानी ने इस बार गलत पंगा ले लिया है, जिससे वो बुरी तरह से ट्रोल हो रही हैं। क्या है पूरा मामला और कैसे आरफा खानम शेरवानी अपने ही देश के खिलाफ propaganda चला रही हैं, इसका पूरा कच्चा चिट्ठा आज खोलेंगे।
लिबरल गैंग की पत्रकार एक्सपोज, पाकिस्तान के पूर्व खिलाड़ी ने दिखाई औकात, पाक खिलाड़ी का आरफा को इनविटेशन, भारत छोड़ दो पाकिस्तान आजा।
भारत के मीडिया गिरोह की पत्रकार आरफा खानम शेरवानी अक्सर कट्टर इस्लामी एजेंडे को आगे बढ़ाने के लिए जानी जाती हैं। Propaganda पोर्टल The Wire में काम करने वाली आरफा खानम शेरवानी का इस बार एक पाकिस्तानी क्रिकेटर ने ही ऐसा इलाज कर दिया है कि अब वो मुंह छिपाती घूम रही हैं। पाकिस्तान के हिंदू क्रिकेटर ने उन्हें ऐसा जवाब दिया कि लोग वाह वाह करने लगे। दरअसल भारत में चल रहे वनडे वर्ल्ड कप को लेकर आरफा खानम शेरवानी देश के खिलाफ नकारात्मक माहौल बना रही थी। अपने ही देश के खिलाफ लिबरल गैंग की पत्रकार आरफा खानम नफरत फैलाने का काम कर रही थी। लेकिन कहते हैं कि शेर को सवा शेर मिलता है तो वो दुम दमाकर भाग जाता है। ऐसा ही हुआ है कथित पत्रकार आरफा के साथ। लिबरल गैंग की पत्रकार को जिस तरह से पाकिस्तानी खिलाड़ी ने जमकर लताड़ा है, उसे देखकर आरफा खुद भी यही सोच रही होगी कि उसने गलत पंगा ले लिया है। दरअसल भारत और हिंदू धर्म को लेकर अक्सर नफरत फैलाने वाली The Wire की तथाकथित पत्रकार आरफा खानम शेरवानी ने इस बार गलत पंगा ले लिया। सोशल मीडिया पर लोग इसलिए ऐसा कह रहे हैं क्योंकि पाकिस्तान के पूर्व क्रिकेटर दानिश कनेरिया ने X पर उनके हर प्रोपोगंडे को ध्वस्त कर दिया है। जब आरफा खानम ने ऑनलाइन आलोचना को lynching बताकर उन पर निशाना साधा तो दानिश कनेरिया ने साफ कह दिया कि इन शब्दों का इस्तेमाल करके उनके खिलाफ propaganda नहीं चलेगा।
आरफा खानम शेरवानी का विक्टिम कार्ड।
दरअसल जब आरफा खानम शेरवानी ने खुद के भारतीय होने पर शर्मिंदगी जताई तो दानिश कनेरिया ने कह दिया कि वो पाकिस्तान आ जाए। इसे आरफा सांप्रदायिक बताने लगी। जवाब मिलने पर उन्होंने कहा कि उस ट्वीट का हर एक शब्द कम्युनल था। आरफा खानम शेरवानी का मानना है कि किसी भारतीय मुस्लिम को पाकिस्तान जाने के लिए कहना उतना ही सांप्रदायिकता और बहुसंख्यकवादी है जितना किसी पाकिस्तानी हिंदू को धर्मांतरण करने के लिए कहना। उन्होंने लिखा कि इसका मतलब हुआ कि किसी अल्पसंख्यक को ये कहना कि तुम यहाँ से ताल्लुक नहीं रखते हो जब तक कि तुम बहुसंख्यक धर्म में कन्वर्ट नहीं हो जाते। हालांकि ये अलग बात है, भारत में मुस्लिमों की जितनी जनसंख्या है लगभग 190 देशों की कुल आबादी भी उतनी नहीं है। भारत में मुस्लिम दूसरे सबसे बड़े बहुसंख्यक है, अल्पसंख्यक नहीं। सिख, जैन, बौद्ध, पारसी, यहूदी या फिर ईसाई समाज तक की तरफ से इस तरह से अल्पसंख्यक बहुसंख्यक वाला प्रोपेगेंडा नहीं चलाया जाता है, जबकि इस्लामी गिरोह के लिए ये आम हथियार है। दानिश कनेरिया ने आरफा खानम शेरवानी को जवाब देते हुए लिखा है कि
मैं धर्मांतरण, बहुसंख्यकवाद, हिंदुओं, भारतीय मुस्लिमों या धर्म मजहब की बात ही नहीं कर रहा हूं। मैं सीधे सीधे तुम्हारी वफादारी के बारे में बात कर रहा हूं। चलो एक स्पष्ट जवाब के साथ इस बहस को खत्म करते हैं। मुझे सिर्फ एक ऐसा ट्वीट दिखा दो जिसमें तुमने भारत या इसकी संस्कृति की प्रशंसा की है।
आरफा खानम शेरवानी अब लगातार अपने समर्थकों में गिरोह विशेष के लोगों की तरफ से किए जा रहे ट्वीट को रिट्वीट कर रही हैं। आरफा खानम शेरवानी आज धर्मांतरण की बात कर रही हैं, लेकिन पाकिस्तान में हर महीने 20 से 25 हिंदू लड़कियों के अपहरण, इस्लामी धर्मांतरण और निकाह की घटनाएं होती हैं तो वो चुप कैसे रहती हैं? पाकिस्तान के ही औरत फाउंडेशन और movement for solidarity and peace का कहना है कि हर साल 1000 लड़कियों के साथ ऐसी क्रूरता होती है। हाल ही में रजिता मेघवार कोहली नामक दलित लड़की के साथ यही हुआ। अपहरण के बाद वो रोती रही, लेकिन पाकिस्तान की पुलिस या न्यायपालिका भी हिंदू विरोधी ही है। आरफा इस पर भी चुप रहती है, लेकिन हमारे हिंदुस्तान के खिलाफ जहर उगलने के लिए उसका मुंह तुरंत खुल जाता है। दानिश कनेरिया ने अब भी साफ तौर पर कहा कि उनका जन्म पाकिस्तान में हुआ। उन्होंने क्रिकेट पाकिस्तान के लिए खेला और आज भी वो पाकिस्तान के रूप में गौरव महसूस करते हैं। उन्होंने कहा कि कुछ तुच्छ लोगों ने उनके साथ धर्म के आधार पर भेदभाव किया, लेकिन इसके लिए वो सभी को दोष नहीं दे सकते। उन्होंने साफ कहा कि वो अपने देश को गाली नहीं दे सकते। हालांकि उन्होंने ये भी कहा है कि उनके समुदाय के साथ कुछ गलत होता है तो वो चुप भी नहीं रहेंगे, बल्कि आवाज उठाएंगे।
दानिश कनेरिया ने कर दिया इलाज।
अब आपको बताते हैं कि ये सब शुरू कैसे हुआ। असल में आरफा खानम शेरवानी ने ट्वीट करके लिखा कि विश्व कप के मैच के दौरान कई फैंस के निंदनीय व्यवहार से एक भारतीय के रूप में मुझे शर्म महसूस हो रही है, मैं इससे शर्मिंदा हूँ। खेल का उद्देश्य था लोगों को एक साथ लाना, लेकिन इसे लेकर गंदा, असुरक्षित भावना और बहुसंख्यकवाद मोदी आरएसएस की तरफ से पिछले 10 साल में बनाए गए माहौल का प्रतीक है। उनका इशारा भारत पाकिस्तान मैच के दौरान अहमदाबाद में फैंस की तरफ से जय श्री राम का नारा लगाने को लेकर था। हालांकि आरफा खानम शेरवानी पाकिस्तानी विकेट कीपर बल्लेबाज मोहम्मद रिजवान की तरफ से मैदान पर ही नमाज पढ़े जाने को लेकर खामोश रहती है। पाकिस्तान के हिंदू क्रिकेटर दानिश कनेरिया ने इस बार उन्हें जवाब दे दिया।
अगर तुम एक भारतीय के रूप में शर्म महसूस कर रही हो तो मेरे देश पाकिस्तान में आ जाओ। भारत को तुम्हारे जैसे लोगों की जरूरत ही नहीं है। मैं आश्वस्त हूं कि भारत में कई लोगों को तुम्हें पाकिस्तान भेजने का खर्च उठाने में खुशी होगी।
जैसे ही लोगों ने आरफा खानम शेरवानी को जवाब देना शुरू किया, उन्होंने विक्टिम कार्ड निकाल लिया। उन्होंने दावा किया कि दानिश कनेरिया ने उनकी ऑनलाइन lynching के लिए भीड़ छोड़ दी है और वो Twitter पर ट्रेंड कर रही हैं। उन्होंने कहा कि उन्हें दुख है कि कई धर्मों के फैंस की तरफ से जिस अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर को प्यार किया गया वो अब एक सांप्रदायिक ट्रोल बन गया है। इसके बाद आरफा ने पाकिस्तान जाने से भी इनकार कर दिया और कहने लगी कि अपने देश को छोड़कर दुनिया में कहीं नहीं जाऊंगी। इसके बाद दानिश कनेरिया ने आरफा खानम शेरवानी की तरफ से इस्तेमाल किए गए शब्दों भीड़, लिंच, धार्मिक ट्रोल पर भी जमकर कटाक्ष किया। उन्होंने साफ कहा कि उनके खिलाफ इस प्रोपेगेंडा शब्दों का इस्तेमाल न किया जाए। दानिश कनेरिया ने पूछा कि क्या उन्होंने अपने ट्वीट में कहीं भी सांप्रदायिकता की बात की? दानिश ने कहा कि उन्होंने ऐसा नहीं किया। इसके बाद दानिश कनेरिया ने उनसे साफ तौर पर जवाब मांगा कि क्या उन्होंने कभी भारत या उसकी संस्कृति की तारीफ की है, एक बार भी?
दुर्गा पूजा पर दानिश कनेरिया को गाली।
दरअसल आपको यहाँ पर यह भी बताना जरूरी है कि दानिश कनेरिया की तरफ से नवरात्रि के दिनों में देवी मां के साथ फोटो डालने पर इस्लामी ट्रोल गाली गलौज पर उतर आए। देवी मां की पूजा करने पर मुस्लिम अकाउंट उन्हें वतन गद्दार बता रहे हैं। एक यूजर ने तो उनको सुअर तक की गाली दे दी। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि दानिश कनेरिया पाकिस्तान में रहकर भी अपने हिंदू रीति रिवाजों को मान रहे हैं। दानिश ने देवी मंत्र के साथ एक फोटो X पर डाली तो लोगों ने उन्हें ट्रोल करना शुरू कर दिया। साथ ही गंदी भाषा का भी इस्तेमाल किया गया। सोशल मीडिया पर कई अकाउंट्स की तरफ से दानिश कनेरिया को ट्रोल करते हुए लिखा गया कि एक बार फिक्सर हमेशा फिक्सर। किसी ने लिखा कि अगर दानिश अब भी क्रिकेट खेल रहे होते तो सबसे गंदी शक्ल उन्हीं की होती। किसी दूसरे अकाउंट्स की तरफ से लिखा गया कि फिक्सर भगवान से मांग रहा है। कुछ लोगों ने तो कनेरिया की तरफ से देवी की आरती की वीडियो Twitter पर डालने पर उन्हें वतन गद्दार बता दिया। कुछ ने हिंदू देवी देवताओं का मजाक उड़ाते हुए लिखा कि क्या बुतों की पूजा कर रहा है, मुस्लिम बन जा, जिद छोड़ दे। इस तरह से सोशल मीडिया पर दानिश कनेरिया को ट्रोल किया जा रहा है। लेकिन आपको याद दिला दें कि वही आरफा खानम शेरवानी है जो माफिया डॉन अतीक अहमद पर हुई कार्रवाई को गलत बता रही थी और लगातार हिंदू और सनातन धर्म को लेकर आपत्तिजनक टिप्पणियां करती रहती हैं। अब देखना होगा कि क्या पाकिस्तानी खिलाड़ी से अपनी बेइज्जती करवाकर आरफा खानम शेरवानी को कुछ अक्ल आएगी या नहीं। कच्चा चिट्ठा में फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।